हेलो फ्रेंड्स, यदि आपकी बच्चेदानी बाहर आ गई है, यानी कि आपको लगता है कि शरीर नीचे खिसक गया है और बच्चेदानी नीचे दिखने लगी है, यानी कि आपको प्रोलैप्स की समस्या हो गई है, तो अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि क्या ऐसी स्थिति में बच्चेदानी को बचाया जा सकता है या इसे निकालना ही पड़ेगा। जनरली यही सलाह दी जाती है कि यदि बच्चेदानी बाहर आ गई है तो उसे निकालना पड़ेगा। आज भी जब हम ओपीडी में पेशेंट देख रहे थे तो एक पेशेंट हमारे पास काफ़ी दूर से चलकर आया और उसे हर जगह से एक ही सलाह मिली कि बच्चेदानी को निकालना पड़ेगा। लेकिन उसने हमारा यूट्यूब पे एक पुराना वीडियो देखा था जिसमें कि हमने प्रोलैप्स की सर्जरीज़ के बारे में बात की है, तो उसे ये समझ में आया कि बच्चेदानी को ज़रूरी नहीं है कि निकाला ही जाए, बच्चेदानी को बचाया भी जा सकता है। तो ये एक मिथ हो गया है अब कि यदि प्रोलैप्स है तो आपको बच्चेदानी निकालनी पड़ेगी। जी नहीं, बच्चेदानी को जाली लगाकर अंदर फिक्स कर दिया जाता है और अपनी नॉर्मल पोजीशन पे चली जाती है। और जब बच्चेदानी नॉर्मल पोजीशन पर चली जाती है तो वो नॉर्मल साइज़ की भी हो जाती है। क्योंकि एक चीज़ और पूछ रहे थे हमसे कि जैसे ही बच्चेदानी बाहर निकली होती है तो उसका साइज़ बढ़ जाता है, सूजन आ जाती है, उस पर घाव बन जाते हैं, अल्सर बन जाते हैं, तो ये क्या ये बच्चेदानी ख़राब हो गई है, गल गई है? तो ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल मिथ है। जैसे ही बच्चेदानी अपने नॉर्मल एनवायरनमेंट में वापस पहुंचती है, नॉर्मल प्लेस पर जाती है, फिक्स हो जाती है, तो उसका साइज़ अपने आप नॉर्मल डिक्रीज़ हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है। और जो बच्चेदानी के मुंह पर जो घाव बन गए हैं या जो सूखापन आ गया है वो अपने आप नॉर्मल हो जाता है, उसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो आजकल दूरबीन से ऐसी टेक्निक्स आ गई हैं जिसके द्वारा बच्चेदानी को अपनी नॉर्मल पोजीशन पर टेप लगाकर या मैश लगाकर यानी कि जाली लगाकर फिक्स कर दिया जाता है, जिसमें जाली को बच्चेदानी के ऊपर फिक्स करते हैं और जाली के दोनों हिस्से जो साइड में अपनी बोन्स होती है वहाँ पर उसे फिक्स कर दिया जाता है, जिससे कि बच्चेदानी अपनी नॉर्मल प्लेस पर बनी रहती है। और जब बच्चेदानी नॉर्मल प्लेस पर चली जाती है तो आप आराम से इंटरकोर्स कर सकते हैं, अपनी सेक्सुअल लाइफ का एंजॉयमेंट ले सकते हैं। इसके साथ ही आप प्रेगनेंसी प्लान कर सकते हैं और प्रेगनेंसी होने के बाद आप चाहें तो नॉर्मल डिलीवरी भी प्लान कर सकते हैं। बट जनरली हम लोग एडवाइस नहीं करते हैं प्रोलैप्स सर्जरी के बाद में, हम यही एडवाइस करते हैं कि आप सिजेरियन करवा लीजिए, बट डेफिनेटली आप नॉर्मल डिलीवरी करवा सकती हैं। तो इस तरीके से आप यदि प्रोलैप्स है तो भी बच्चेदानी निकलवाने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप डेफिनेटली बच्चेदानी बचा सकती हैं, उसका रिपेयर करवा सकती हैं। लेप्रोस्कोपिक पेक्टोपेक्सी, सेक्रोपेक्सी और भी कई सारी टेक्निक्स है और ये टेक्निक 95 टू 98% तक सक्सेसफुल है। तो बहुत अच्छी सक्सेस रेट है। दूरबीन से ऑपरेशन संभव है, एक दिन में अस्पताल से छुट्टी हो जाती है, दूसरे तीसरे दिन से आप अपना नॉर्मल घर का हल्का फुल्का काम कर सकती हैं, घूम फिर सकती हैं और उसमें किसी भी प्रकार का आपको परहेज़ नहीं बताया जाता, यानी कि आपका नॉर्मल नहाना धोना, खाना पीना, घूमना फिरना सब कुछ अलाउड रहता है और आप नॉर्मल खाना खा सकती हैं, दलिया खिचड़ी खाने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल मसाले वाला खाना भी खा सकती हैं, उसका भी कोई परहेज़ नहीं है और आप अपना नॉर्मल रूटीन काम कर सकती हैं। इवन आप ड्राइव कर सकती हैं, आप अपना ऑफिस ज्वाइन कर सकती हैं और भी यदि कोई काम करती है तो आप डेफिनेटली आप कर सकती हैं और अपने बच्चों की टेक केयर भी कर सकती हैं, यानी कि आप अपने बच्चों को स्कूल भेज सकती हैं, टिफ़िन बना के दे सकते हैं, उनको पढ़ा सकती हैं। तो आप अपना इलाज सिर्फ इसलिए पोस्टपोन ना करिए कि आपको अपने परिवार की और आपके बच्चों की केयर करनी है। डेफिनेटली आपका स्वस्थ रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हम कभी भी इस चीज़ को फेवर नहीं करते कि यदि प्रोलैप्स हो गया है और बच्चेदानी में किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं है तो उसे निकाला जाए। डेफिनेटली उसे सेव किया जा सकता है, बचाया जा सकता है, उसे अपनी नॉर्मल जगह पे फिक्स किया जाता है। बहुत अच्छी सक्सेस रेट है, बहुत अच्छी तकनीक है, तो डेफिनेटली आप इसे अडॉप्ट करिए। और यदि कोई इसके बारे में नहीं जानता है तो ये वीडियो उसे शेयर कीजिए ताकि उसे भी पता चले। आज के समय में मेडिकल साइंस ने भी बहुत प्रोग्रेस करी है और नई नई टेक्निक्स अवेलेबल हैं जिससे कि ऐसी बीमारियों का भी इलाज संभव है जो पहले संभव नहीं था। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।